तो S twenty F E five G या फिर S twenty one F E five G, इन सारे smartphones में one U I five point O का update कब तक मिलेगा, samsung की तरफ से ये ऑफिशियल हो चुका है। तो पेंडेमिक के बाद से अगर मैं बात करूँ तो स्मार्टफोन इंडस्ट्री में वैसा कुछ नया इनोवेशन नहीं मिल रहा है, लेकिन अभी के समय में यूज़र को एक चीज़ का डिमांड है, वो है सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन। क्योंकि अभी के समय में मैक्सिमम smartphones में अपडेट्स तो आता है, काफ़ी सारे ब्रांड्स जल्दी भी update पुश करते हैं, लेकिन उस update में काफ़ी सारे बग्स, काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स यूज़र्स को देखने को मिल रहा है। लेकिन samsung इस मामले में अभी के समय में लीड कर रहा है, क्योंकि samsung का जो अपडेट्स है उसमें काफ़ी कम हमें बग्स देखने को मिलता है एंड काफ़ी जल्दी samsung अपडेट्स पुश करता है। और samsung की तरफ से ऑफिशियल हो चुका है कि किस किस फ़ोन्स में कब तक हमें Android 13 based one U I five point O का update मिलेगा। एंड ऐसा ही एक लीक कुछ ही दिन पहले सामने निकल के आया था, जिसके रिगार्डिंग मैंने वीडियोस भी बनाया हुआ था। हालांकि वो लिस्ट एक लीक था एंड ये लिस्ट samsung की तरफ से ऑफिशियल हो चुका है। तो इंडियन samsung devices में कब तक हमें one U I five point O का update मिलेगा एंड किस किस फोन्स में मिलेगा, इस वीडियो में इसी के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे samsung गैलेक्सी Z सीरीज की अगर मैं बात करूँ तो Z फ्लिप हो गया, Z Flip three five G, Samsung Galaxy Z Flip four, Fold two, तो Z सीरीज़ के अंदर जितने भी smartphones है उन सारे smartphones में हमें दिसंबर 2022 से जो अपडेट्स है one ui 5 का वो मिलना स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद अगर मैं samsung S सीरीज़ की बात करूँ तो Samsung S twenty two Ultra, S twenty two, तो इन सारे फ़ोन्स में one U I five point O का update मिल चुका है। एंड जितने भी बाकी एंड थोड़ा सा जो पुराने डिवाइस है samsung गैलेक्सी S सीरीज़ के अंदर, चाहे वो एस टेन लाइट हो गया, S twenty F E, S twenty one F E five G, तो इन सारे फ़ोन्स में भी दिसंबर 2022 से यानी कि नेक्स्ट महीने से update मिलना स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगर मैं नोट सीरीज़ की बात करूँ तो यहाँ पे नोट सीरीज़ के अंदर भी तीन डिवाइस है, जैसे कि Galaxy Note ten Lite, Note twenty, Note twenty Ultra five, तो इन सारे फ़ोन्स के लिए भी दिसंबर 2022 से update मिलना स्टार्ट होगा। एंड इसी के साथ अगर मैं samsung की tablets की बात करूँ तो जितने भी फ्लैगशिप tablets है, जैसे कि टैब एस सिक्स लाइट हो गया, Tab S seven F E, S seven, S seven plus, तो इन सारे tablets में भी दिसंबर 2022 से update मिलना स्टार्ट होगा। एंड दो यहाँ पे बजट सीरीज़ का tablets है, जैसे कि टैब ए सेवन लाइट, तो इस टैबलेट के लिए जनवरी 2023 में update मिलना स्टार्ट होगा। एंड इसके बाद अगर मैं टैब ए एट की बात करूँ तो इसको फरवरी 2023 में update देखने को मिलेगा। अब अगर मैं गैलेक्सी ए सीरीज़ की बात करूँ तो ए सीरीज़ का smartphones इंडिया में काफ़ी सारे बिकते हैं एंड हो सकता है कि आप भी ए सीरीज़ का स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हो। तो यहाँ पे जो भी नए गैलेक्सी ए सीरीज़ के अंदर smartphones लॉन्च हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो दिसंबर 2022 से ही update मिलना स्टार्ट होगा। एंड जो थोड़ा सा बजट का या फिर थोड़ा सा पुराना हो चुका है ए सीरीज़ के अंदर, उन सारे smartphones में जनवरी 2023 से update मिलना स्टार्ट होगा। एंड इसी के साथ ए ज़ीरो थ्री हो गया या फिर ए ट्वेंटी थ्री फाइव जी हो गया, तो इन दोनों devices के लिए फरवरी 2023 से update मिलना स्टार्ट होगा। एंड ए ज़ीरो थ्री एस हो गया, ए ज़ीरो फोर हो गया या फिर ए ज़ीरो फोर एस हो गया, तो इन तीनों devices के लिए मार्च 2023 update मिलना स्टार्ट होगा। एंड एम सीरीज़ भी काफ़ी सारे यूज़र्स यूज़ कर रहे हो और एम सीरीज़ के अंदर भी आप देख सकते हो जो भी नया फ़ोन्स है जैसे कि एम थर्टी टू हो गया, M thirty two five G हो गया, तो इन सारे फ़ोन्स में भी यहाँ पे दिसंबर 2022 से update मिलना स्टार्ट होगा। एंड इसी के साथ एम ट्वेल्व हो गया या फिर एम फिफ्टी थ्री फाइव जी हो गया, इन दोनों devices के लिए जनवरी 2023 एंड एम वन थ्री या फिर एम वन थ्री फाइव जी, इन दोनों devices के लिए फरवरी 2023 से update मिलना स्टार्ट होगा। और नेक्स्ट अगर मैं एफ सीरीज़ की बात करूँ तो एफ सिक्सटी टू के लिए दिसंबर 2022 या फिर एफ ट्वेंटी टू के लिए जनवरी 2023, एफ फोर्टी टू फाइव जी के लिए भी जनवरी, एफ ट्वेल्व के लिए भी जनवरी 23 और जो एफ वन थ्री हो गया या फिर एफ टू थ्री फाइव जी हो गया, इन दोनों devices के लिए फरवरी 2023 तक update मिल जाएगा। एंड इसी के साथ update करते वक्त अगर कोई चीज़ का आपको परेशानी होती है तो यहाँ पे व्हाट्सएप का भी सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड इसी के साथ आप डायरेक्टली मेल के ज़रिए या फिर वीडियो चैट के ज़रिए भी samsung को कांटेक्ट कर सकते हो। तो अगर इनकेस update करते वक्त अगर कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पे इन नंबर्स के ज़रिए आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो samsung को। तो आपके पास कौन सा samsung का डिवाइस है एंड क्या आपको one ui 5.0 का update मिला नहीं मिला, ये चीज़ आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हो। एंड आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात पर वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप लोगों का शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.